बात करेंगे bitgert प्रोजेक्ट के बारे में, क्या इसकी नई अपडेट्स आई हैं, क्या ये कर रहा है रिसेंटली। जब से मार्च स्टार्ट हुआ है साल 2022 के अंदर इसने नई नई अपडेट्स की लाइन लगा दी है, बैक टू बैक पार्टनरशिप्स कर रहा है, बैक टू बैक अपडेट्स लेकर आ रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे कि इसको किसी ने नींद से जगा दिया हो, क्योंकि 2021 में ही कॉइन लॉन्च हो गया था एंड तब से लेके अब तक इसमें कोई बड़ा मूवमेंट हमें देखने को नहीं मिला है। लेकिन अभी 7 मार्च को ही इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था, तो कहीं ना कहीं अब इसमें कुछ बड़ा होने वाला है डेफिनेटली। तो क्या अपडेट्स हैं, क्या इसके यूनिक फीचर्स हैं, किस वजह से लोगों को ये पसंद आ रहा है, हम वो सब डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले बात करते हैं bitgert के करंट प्राइस की, जो है 0.5 टाइम ज़ीरो डबल वन US dollar में एंड इसकी टोटल सप्लाई है 1 क्वाड्रिलियन। इसका ऑल टाइम हाई था 0.5 टाइम ज़ीरो वन एट, जो इसने अभी मार्च में ही पूरा किया है एंड इसका ऑल टाइम लो था 0.9 टाइम ज़ीरो सिक्स वन और ये एक लाख परसेंट के लगभग का रिटर्न अब तक बनाकर दे चुका है अपने होल्डर्स को। काफ़ी मालामाल किया है इसने अपने होल्डर्स को। इसकी ट्विटर फैमिली है, ट्विटर के जो इसके जो फॉलोअर्स हैं वो हैं 107 के एंड अभी आपको ये बिटमार्ट, गेट डॉट I O, Hotbit और मैक्सी ग्लोबल जैसे एक्सचेंज पर मिल जाएगा। अब बात करते हैं bitgert के लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में। पहली अपडेट यही है कि 100 प्लस न्यू प्रोजेक्ट के साथ इसकी बात चल रही है। जल्दी ही हमें बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स bitgert के साथ वर्क करते हुए देखने को मिल सकते हैं। ऑलरेडी ये बहुत सारी पार्टनरशिप्स कर रहा है एंड इस साल के अंदर और भी बड़ी पार्टनरशिप्स होना बाकी हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये तैयारी कर रहा है अपने ब्लॉकचेन को कॉइन मार्केट कैप और कॉइन गीको पे लिस्ट कराने की, तो उस पर भी काफ़ी तेज़ी से वर्क चल रहा है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो तैयारी चल रही है integrating of new chains to Bitgert exchange. जो bitgert का एक्सचेंज है इस पर नई नई चेन्स को इंटीग्रेट करने की तैयारी की जा रही है। और अगर अगली अपडेट की बात करें तो एंड्रॉयड वर्जन लॉन्च होने वाला है एक्सचेंज का, जो bitgert का एक्सचेंज है अभी उसका वेब वर्जन ही अवेलेबल है, तो जल्दी ही एंड्रॉयड वर्जन भी हमें देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ नई अपडेट्स थी bitgert को लेकर। अगर हम इसके यूनिक फीचर की बात करें कि किस वजह से लोगों को bitgert पसंद आ रहा है या क्या इसका यूएसपी है, तो वो है इसका फास्टेस्ट एंड चीपेस्ट ब्लॉकचेन। जो इसकी ब्लॉकचेन इसने लॉन्च की है उसको जो ये खुद से क्लेम करता है कि ये सोलाना किलर या इथेरियम किलर भी हो सकता है नेक्स्ट आने वाले टाइम में, क्योंकि इसकी ट्रांजैक्शन स्पीड काफ़ी फास्ट है, 1 लाख ट्रांजैक्शन पर सेकंड की इसकी स्पीड है। और अगर ट्रांजैक्शन फ़ीस की बात करें तो नियर टू ज़ीरो है, क्योंकि इसकी ट्रांजैक्शन फ़ीस रहने वाली है zero point seven time zero one U S dollar, जो कि काफ़ी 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 कम है मेरे हिसाब से। तो ये इसका एक यूनिक फ़ीचर है। अब ये फ़ीचर कितना वर्क करता है, इस प्रोजेक्ट को कितना आगे लेकर जाता है, ये तो अभी देखना बाकी है, क्योंकि अभी तो जस्ट इस कॉइन ने स्टार्टिंग की है, इसका जो प्रोजेक्ट है अभी तो ये अपने जस्ट इनिशियल लेवल पर है।
आगे आने वाले टाइम में हो सकता है एक ये बड़ा बूम करके दिखा सके। अब अगर बात करें इसकी पार्टनरशिप्स की, तो जब से मार्च स्टार्ट हुआ है तब से लेके अब तक रोज़ नई नई अपडेट्स हमें bitgert के ट्विटर हैंडल पर देखने को मिल रही हैं। लगातार बैक टू बैक पार्टनरशिप्स हो रही हैं। मेनली अगर बात करूं तो जैसे इनोवेटिव प्लास्टिक्स की इन्होंने पार्टनरशिप की सबसे पहले न्यूज़ अनाउंस की थी। ये प्लास्टिक वेस्ट का रीयूज़ या रिसाइकल करने से रिलेटेड एक प्रोजेक्ट है जिसके साथ इसने पार्टनरशिप की है। अगर नेक्स्ट पार्टनरशिप की बात करें तो ग्रेफिन के साथ इसने पार्टनरशिप की है। प्रोडक्शन और एनर्जी रिकवरी का काम करता है ये जो प्रोजेक्ट है। बाकी पेबोल्ट के जो पेमेंट गेटवे है उस पर भी अब bitgert को एक्सेप्ट किया जाएगा, जहां से आप शॉप कर सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में। तो काफ़ी एक्टिव मोड में लग रहा है bitgert मुझे पार्टनरशिप्स को लेकर। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ों को लेकर नई नई अपडेट्स डेली आ रही हैं bitgert के ट्विटर हैंडल से। तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले टाइम में ये कितना बड़ा प्लान कर रहा है। इसका फ्यूचर पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा हो सकता है अगर इसकी अपडेट्स और लेटेस्ट जो भी ये एक्टिविटी कर रहा है उनको देखा जाए तो। बाकी अगर इन्वेस्टमेंट की बात आती है तो मैं यही कहूँगी अभी ये नया प्रोजेक्ट है, अपने इनिशियल फेज़ में है। बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको किसी भी ऐसे प्रोजेक्ट में नहीं करनी चाहिए जो कि अभी अपने इनिशियल फेज़ में है। अभी से थोड़ा वेट कीजिए इस प्रोजेक्ट को लेकर, थोड़ा टाइम आप देखें कि ये प्रोजेक्ट आखिर क्या-क्या कर रहा है, जो भी ये चीज़ों को क्लेम कर रहा है, क्या वो सब चीज़ें ये पूरी करता भी है या नहीं करता है। तो just wait for some time, देखना बाकी है कि अब ये कॉइन और क्या-क्या अपडेट्स लेकर आता है, कितना ये अपनी जो बातें बोल रहा है उन पे खरा उतरता है, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट का डिसीज़न लेना चाहिए। इसमें अभी के टाइम में इन्वेस्टमेंट करना रिस्की भी हो सकता है क्योंकि एक नया प्रोजेक्ट है। बाकी आप खुद से रिसर्च करें। अगर आपने डिसाइड किया है कि आप bitgert में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, ऑलरेडी एक ह्यूज रिटर्न बना के दे चुका है, तो आपको लगता है कि आने वाले टाइम में फिर से ये कोई एक बड़ा रिटर्न बना के हमें जल्द ही दे सकता है, 2022 के एंड तक या आने वाले 2023 में दे सकता है।
तो पहले प्रॉपर रिसर्च करें, उसके बाद ही इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करें। किसी भी यूट्यूबर के कहने से क्रिप्टो करेंसी में पैसा ना लगाएं, आपका पैसा लॉस भी हो सकता है, बहुत रिस्की मार्केट है, तो सोच समझ के ही इन्वेस्टमेंट करें। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो काम का लगा हो तो लाइक कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।